आजादी के बाद जो है उनका सारा जीवन यहीं रोतक में रहा और पूरे जीवन उनका समा सेवा में रहा जो भी होता वो एक प्रेणा सोत रहे हैं हमारे लिए आज भी हैं और चाहे वो स्टेचू शहीद बगत सिंग के हैं चाहे पने जवाला नेरु का है चाहे वास चंदर करें से आजादी में लिए अच्छा आपने आजियास के साथ चेरे की जा रही हैं ता क्या ताप्रियत है यह मनमून ने कहा था नहीं इस तरह बड़ा योगदान रहा है जैसे 1857 से आप लगा और राजे नाड़ सिंग को जज़र नॉब को किस परकार से खले आम फांसी तो यहां के रहे हैं और यहां के करम भूमी लाला लाजबतराय की भी तो इस वास्ते इत्यास में जिन्सकी जो है उसकी अस्तान वो उनको मिलना चाहिए अच्छा चिंतन शिवे रुआ उसके बाद दो बड़े कॉंग्रेस के देता चोड़के जा चुके हैं जाकर ओम भांदी करें कई आ भी चुके हैं अजय है सरे कुलदीव लिश्णवेए ने मुक्य मंत्री के साथ मुलाकाद की और इस तरह की चचाहें चलने लगी कि कुलदीव भी भारती जंता करना को थोड़ा ही है को दूश्मनी थोड़ा ही आपस मुलाकात तो तो उत्ती रहती हैं भाई सब की होती हापक मैं कि सरा नेरे में 11 जा के मुलाकात करना। कोई मतलब वह थोड़ा ही है, पापंदी थोड़ा ही मुलाकात की, कोई काम होगा चले गए उनने। और यह काधा रहा है कि पर्देय संध्यक्स बनने के बाद नाराज चल रहे हैं? मेरी किसी से नाराज है नियुकर. अभी पिश्णों ने ये कहा था कि प्रदेश संद्यक्स उन्हें नहीं बनाया गया तो कारेकरताओं से बात करके बड़ा फैसला था उनसे पूछो ना मेरी किसी से कोई नराज भी नहीं तो कांगरेस के क्या कुछ आने वाले दिनों में हर्याना में किस तरह क्या कारेकर मौने कांगरेस चलेगा तो उन्तश तारीकुद अफद्याबाद में है विपक साब के समख और संकठन मजबूत बनेगा और लोगों के हितकी लड़ाई लड़ेंगे जो ये सरकार जो है नौ हराण सेंगा आशाय आई है विपक्षय हम को पूरा कारें अब के समया यहां प्रदेश चला स hedge magic E这से मजबूत की कंजओर कभ देखिया जोडेशिए हम को कर देंद द्धीक कंजर मजबूत है लिघ टी लोगई लग ए bilingual वोतक में 16 इकर जमीन का मामला था तो गोड़ ब्रामन सिक्षन संस्तान को दी गए और उसको लेकर के अब कूरे प्रदेश में लोग लामबंद हो रहे हैं कि उस जमीन को गोड़ ब्रामन सिक्षन संस्तान को दिया जाए और सरकार उस बारे में कोई अमने तो दे थी अब उन जसला करके उसी बेदेनी की